वेलकम बेक गाइज मैं हूं अब्दुल आप देख रहे हैं लेट्स एजुकेटेड तो जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बात किया था चेंशर्विंग क्या होती है और आफसेट्स के बारे में भी हमने जानता आफसेट्स क्या होते हैं कितने टाइपस की होते हैं इंस्ट अब्सक्राइब करेंगे तो हम इस वीडियो में यहीं टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि सिलेक्शन और सर्वेश टेशन कैसे होना चाहिए चैनिंग में अब्स्टिकल्स क्या क्या होते हैं और एरर्स क्या क्या होते हैं उन पर बेज़ धम कुछ निमेरिकल प्रॉब्लम् कि सुदाइस हम पहले देखते हैं कि सिलेक्शन और सर्वे स्टेशन जो सर्वे स्टेशन हम बनाते हैं जो चाहे वो में स्टेशन हो या इंटर्मेडियेट तो हम उनमें क्या पॉइंट्स अपने माइंड में रखें कि हमें कोई प्रॉब्लम ना हो जो first point आता है, वो यह है कि जो stations होते हैं, वो ऐसे select होना चाहिए that they follow the principle of chain surveying. जो हम stations चुन रहे हैं, वो हमें ऐसे चुननने चाहिए कि जो हमारा chain surveying का basic principle है, जो कि triangulation होता है, वो strictly follow हो, okay, second point, survey stations जो होना चाहिए, वो inter-visible होना चाहिए, यानि कि यह जदी अपने दो survey stations हैं, let's suppose A और B, यह service stations ऐसे होना चाहिए कि हम A पर खड़े होकर B को देख सकेंगे, और B पर खड़े होकर A को देख सकें, यानि कि आपस में inter-visibility होना चाहिए, ऐसे survey stations हमें चुननना चाहिए, क्योंकि इससे फिरा में आगे ranging में दिक्कत हो सकत होड़ी हैं, जो थीसरा point आता है, वो है, the survey line should be taken through fairly level ground as far as practicable, जो हमारी survey line जाती है, वो हमें जितना हो सके, उतना level ground से ले जाना चाहिए, ना कि undulated, यानि कि हमारा ground plane हो, जहां तक possible हो सके ना कि undulated हो इसमें सर्वे करने में भी दिक्कत जाएगी हमें उसमें दिक्कत जाएगी तो दोस्तों यह थी हमारे तो starting के three points ऐसे हमको 78 points में remind में रखने पड़ते हैं ओके तो इसमें आप हमारा fourth point है the main survey line should pass close to the boundary line of the area to be surveyed जो हमारी main survey line होती है न वो हमारी boundary line के pass होना चाहिए यानि कि यदि ये boundary line हमारी बिलकुल ये कौन हो करें ये boundary line जैसे घर की हुए तो हमारी ये boundary line के पास ही होना चाहिए जिस एरिया का में survey करने जैसे को ये कोई area है ये boundary line है तो survey line उसके boundary के पास ही होना चाहिए जैसे कि हमें आगे दिक्कत ना हो और दोस्तों जैसा कि आप सब देखी रहे हैं कि हमने थोड़ा improvement कर लिया है धिरे धिरे थोड़ा और improvement होता जाएगा because we have exchanged our pen और paper from glass and sketch ये थोड़े custom type के sketch है क्योंकि ये जैसे दिखते हैं वैसे बहुत ही कम चलते हैं ये अपना color बदलते रहते हैं तो चलिए ये तो हुए हमारे four points अब जानते हैं fifth point क्या होता है किस के लिए selection of service stations के लिए survey line should be taken close to the object ओके जो survey line हमारे जाती है ये object के पास होना चाहिए जैसे ये object है तो ये पास है जैसे कि यह हम जब offset लेते हैं न ऑफसेट लेंगे जब ये object ऑफसेट लेंगे जब तो ऑफसेट लेने में हमें कोई problem ना आए आसानी से हम offset लोकेट कर पाएं इसलिए हमारे survey line जो है वो object के जितने पास हो जो उतने पास रखना चाहिए जो आता है जो subsidiary stations है वो ऐसे सेलेक्ट करना चाहिए ये check line लेने में हमें कोई problem ना आए subsidiary station station को आप stn.b लेख सकते हैं short form में क्योंकि वो अपने अपने short form होते हैं कोई stn लेखता है कोई station पूरा लेखता है आप stn भी लेख सकते हैं subsidiary station है city बेसलेक्ट फॉर टेकिन चेक लाइन इनको ऐसे सेलेक्ट ना चाहिए कि आप चेक लाइन में आपको कोई problem ना हो ओके seven point जो आता है station should be so selected that obstacles in chaining are avoided as far as possible जो अपने service station से पंचुन रही है a b c कुछ भी हो वो ऐसे चुनना चाहिए इसमें कोई obstacles ना हो मानली जी आपने service station चुन लेकिन यहां पर एक building आ रही है यहां पर कोई pond आ रहा है तो यह सब चीज नहीं होना चाहिए जहां तक हो सके अपनको obstacles क्या करना चाहिए remove करना चाहिए avoid करना चाहिए इस पॉइंट अपना आता है वह है तो survey line should not be very close to main road जैसे यह आपकी main road गई है यह बीच में जो divider बरना रहता है यह जो आपकी main road गई है इसके बहुत pass नहीं होना चाहिए क्यों नहीं होना चाहिए वह आप लोग भी जानते हैं क्योंकि जब अपन survey work कर रहे होंगी वह survey line अपनी main road के बहुत ही pass होगी तो यह जो अपना survey work होगा न वो ट्राफिक की वज़े से interrupt हो जाएगा मतलब इसमें अपन को बाद आएंगे अपन को survey work करने में problem होगी तो दोस्तों यह तो थे कुछ points जो कि हमें अपने mind में रखने पड़ते हैं जो survey station select करते हैं अब अपन देखने जा रहे हैं कि जो chain surveying होती है ना है रैवी चैनिंग जिसे हम कहते हैं प्रॉसस को उसमें obstacles क्यां क्यों क्यों होते हैं क्योंकि हर चीडिमें obstacles होती हैं और हम बात कर थे इसесь अप सब्सक्राइब कर दो यूज staffing होगी season कर देंड हैं कि क्या क्यों होते हैं अब हम बात करते हैं आफ्स्टिकल्स इन चेनिंग की ऑप्स्टिकल्स कियाकर देखने को मिल सकते हैं पहला जो आफ्स्टिकल्स होता है चेनिंग में वो हमारे सामने आता है इसका मतलब क्या हुगा इसका मतलब यह है ऐसी जगे जहां पर हम चेनिंग तो कर सकते हैं बट देख नहीं सकते यानि कि यसे कि आप किसी जंगल में हैं किसी जंगल में हैं वहां पर पिड़ लगी हुए है आफ पर दिया कि ऐख दून किन के इसेड हुआ है कि आफ इस इरिया में सरवय कर सकते हैं बिलकल कर सकते इसन लेकिन अपर कड़ी ऊपकि dinheiro कि मतलब क्या हुआ इसमें क्या ओब्स्ट्रक्टरिड ए विजन आप्स्ट्रक्ट्टड है बट चेनिंग फ्री है अब जो दूसरा अब्स्टिकल आता है वो रहता है बैं चेनिंग आप्स्ट्रक्टड बट विजन फ्री ओके इसका क्या मतलब हुआ कि इसका मतलब एक हम्म चेनिंग तो कर सकते हैं कहीं इससा मतलब यहगा है देख तो सकते हैं यहां से यहां भी देख सकते हैं because यह ए और जो यह बी है वो इंटर विजिबल हैं आपस में क्योंकि सर्वी स्टेशन हमें ऐसे सेलेक्ट करने होते हैं जो इंटर विजिबल हो तो यह इंटर विजिबल तो है यानि कि विजन तो फिरी है हमारा बट चेनिंग हम यहां पड़ चेनिंग एंड विजन बहुत अब्स्ट्रक्टेड यहने कि ना ही तो हम वहां पर चेनिंग कर सकते हैं ना ही हम देख सकते हैं इसका मतलब यह वो कि यह हमारी दूश्टिसन है ए और बी यहां पर हमें सर्वे करना है तो हम ना ही इने देख सकते हैं ना ही यहां पर चेनिंग कर सकते हैं यह कब होगा जब यहां पर कोई आपस्टिकल बड़ा होगा जैसे कोई बिल्लिंग वगेरा बिल्लिंग या कोई अपार्टमेंट या किसी अगर जब यह तो हम वहाँ पर chaining कर सकते हैं because यह obstruct करेगा ना ही हम यहां से खड़े होकर देख सकते हैं क्योंकि यह इंटर्वीजिबल ही नहीं हुख आएंगे तो यह तीन तरह के कुछ numerical problems देखेंगे वह उनके solutions भी तो अब हम देखते हैं चेनिंग में यानि की chain surveying में errors क्या क्या होते हैं अभी तक तो हमने देखा की chain surveying में obstacles क्या क्या होते हैं बट अब हम देखेंगे की errors क्या क्या होते हैं errors इसमें क्या होता है creator दोन, वैसे वह काफी थारहे हैं, जब यादि या आप रीडिंग धंग से नहीं पड़ने या पर लखने में रीडिंग गलती कर देंby रीडिंग पढने में गलती कर देंby या फिर चेंज फोल्ड लोग या आपकी कहीं से वो आपने नहीं पकड़ी तो इस तरह के काफी errors होते हैं लेकिन जो मेरे होता है वो error due to incorrect length कि मैं आपको बाकी error फिर से एक पर repeat कर देता हूं जो errors होते हैं वो जैसे कि आपने चेंज गलत पकड़ी हुई है या चेंज की मारकिंग गलत की है या फिर आपने length आपसे पड़ते नहीं वनी या फिर आपने chain की length जो निकाली है वो reading आपने copy में गलत उताड़ ली है इस प्रकार की या चेंज आपकी कहीं से fold हो गई है रिंग जो वो होती है ना link वो एक की उपर एक fold हो गई है तो इस प्रकार की काफी errors होते हैं वो आपकी उपर depend करते हैं कि आप कितने मतलब साथी उसको ध्यान से practical कर रहे हैं बट जो main error होता है वो error due to incorrect length होता है इसमें सिर्फ केवल दो तरह के error होते हैं वें चेंज टू शॉर्ट ओके तो length में सिर्फ दो ही होते हैं या तो chain too short हो या chain too long हो इसे length में error होता है यही होता है या तो आपकी length जह actual length है वो इससे कम हो जाये या बड़ जाये क्योंकि length 2 परकार की होता है आप इस तक तक आप Exactly length पढ़ते होंगे लेंग कर ten survey में length being 2 परकार की एक्ट्वल लेंथ जो होती है वह औरिजिनल लेंथ होती है इंस्ट्रुमेंट की जो मीजर्ड लेंथ होती है जितना आपने मीजर किया मीजर किया होता है जो आपने हो रहती है अपनी मीजर्ड लेंथ जितना आपन नापते हैं तो यह सब्सक्राइए अब बात करते हैं वेंड चेन इस टू शॉर्ट यापनी चेन टू शॉर्ट हो यानि कि एग्जाम्पल लेते हैं यह कि स्केल है 15 cm का यह क्या हुई इसकी एक्चुल लेंथ लेकिन कुछ एरर के कारण कुछ एरर के कारण इसकी लेंथ एक सेंटिमीटर कम हो गई यानि कि यह हो गई 14 cm बट अपन को पता नहीं है कि यह 14 cm हो चुगी है सर्फ इसकी लेंथ में एरर आया है लेकिन अभी अपन को पता नहीं है कि एक सेंटिमीटर का इसमें एरर है तो अपन ने इसको दोबार लगाया अपने अपने इसको मीजर किया मीजर अपने कितना करेंगी यहाँ सब्सक्राइब थर्टी सेंटी मीटर क्योंकि अपन को पता नही कि में एरर है तो यह क्या ह Northern इसकी एक्च्वल में लेंड पूर्टी मीटर ही यानिकि इसकी जो एक्च्वल लेंथ होगी वो 28 cm होगी जो की 2 cm से कम है यानिकि जो अपना फर्ष्ट एरर रहता है बैंन दे चेन इस तू शॉर्ट इसमें मीजर्ड लेंथ अपनी एक्च्वल लेंथ से ग्रेटर होती है यानिकि आपने यहां देखना एक्च्वल लेंथ अपनी कम है मीजर्ड लेंथ अपनी ज्यादा है तो यह कौन से एरर होता है वेंद चेन इस टू शॉर्ट ऐसा यह जो दूसरा एरर रस में होता है गर्मी के कारण या किसी खीचने के कारण या किसी भी कारण से आपकी है वो थोड़ी लंबी हो गई है या सीसे अपना ये एक इसमें कुछ एरर आई यह 16 16 cm का हो गया लेकिन अपने को पता नहीं है कि 16 cm अपने दो बार इसको रखा डिस्टेंस अपने मीजर की ये कितनी अपने हसाब से कितनी होना चाहिए ये 30 cm यानि कि अपने मीजर किया इतना मीजर लेंथ ओके लेकिन एक्चुल में ये कितनी है 16 प्लस 16 32 cm ये क्या होई इसकी एक्चुल लेंथ तो ये जो अपना एरर होता है वेंदर चीन इस टू लॉंग इसमें जो अपनी एक्चुल लेंथ होती है ना वो ग्रेटर देन होती है मीजर लेंथ से ओके और इसमें क्या था इसमें जो अपनी मीजर लेंथ होती है वो एक्चुल लेंथ से ज्यादा होती है लेकिन इस वाले एरर में एक्चुल लेंथ अपनी मीजर लेंथ से ज्यादा होती है ये तो होगए इन सब की बात की एर अब अपने को बाद में पता चलिया है कि एरर 2 cm अब अब लेकिन अब आपने लेंथ बहुत ही जादा मेजर के लिए इतना होगा लेकिन जब आप चेन बार बार रिपीट करकर लगाते जाते हैं वह बहुत किलो मीटर्स पहुंच जाती है तो यह अधनी आसाने से नहीं निक इन मीजर्ड लेंद्ध इस थोड़ा लाइट चलता है देखती कोई बात नहीं डार्क भी अपने पास अवेलिबल है हेडिंग में थोड़ा लाइट से डाल देता हूं से चलकता है थोड़े डिफरेंट कलर यूज करना तो चलिके दिखते हैं क्यों कि अपने मीजर्ड लेंथ में ही अपलाई करना पड़ेगा इसका एक सेंपल सा फॉर्मूला होता है स्मॉल एल इस एकल टू स्मॉल एल डैश मुल्टिप्लाइड बाई कैपिटाल डैश डिवाइड बाई कैपिटाल एल ओके अब यह जान लेते हैं क्योंकि जब आप कोई फॉर्मूला लगते हैं तो यह बहुत इंपॉर्टन होता है कि आप डिस्क्राइब करें कि कोई सी किसके लिए हैं चलिए दिखते हैं जहां पर वेयर इसमें जो की स्मॉल एल है यह ट्रू लेंद्ध है ओके या फिर इसको एक्चुल लेंद्ध भी जिसे कहते हैं कि यह जो अपना एल डैश है यह मेजर्ड लेंद्ध कि आपको स्मय करें तो आपको समय कि लिए ते नहीं होती है तो आप मुझे कमेंट करकर बता सकते हैं कोशिख करूंगा यदि कम्न जादा आते हैं यानि प्रॉब्लम कर जादा आती हैं तो मैं इस पर सेपरेड बीडियो एक बना कर डाल सकता हूं नहीं तो आप वीडियो समझ सकते हैं आपको समझ में आ जाएगा थोड़ा टाइम लग सकता है अब अब कैपिटल लेलेश इनकरेक्ट लेंद्थ और आफ जीन एंड कैपिटल एलेश डेजिनेटेड लेंद्थ आफ चेन ओके तो यह हमारी सारी डिस्क्राइब है जो वह ट्रू लेंद्थ और एक्च्व लेंद्थ उसकी चेन की है और मेजर लेंथ जाने कि जतनी आपने मेजर कर ले हैं ल- इनकरेक्ट लेंथ में एरर कितना है इनकरेक्ट लेंथ वह इसमें चेंड की ओरिजनल लेंथ प्लस एरा हो जाता है और डेसिंगनेटिड लेंथ यानि यानि की चैन अपनी कितने मीटर के 20 मेटर 30 मेटर 5 मेटर 10 मेटर ये उसी के हिसाब से होती है तो चली है अब एक निमेरिकल प्रापल्लम में हम देखते हैं कि ये निमेरिकल प्राप्लम कैसे आ सकती हैं ओके तो इसके Qc दिए कि अध फिए फसली मैं गुशन ते लेंध छूजन लयाँ टा लाइन लेंध तौन टूलई तीमेठर ची तोय खूछं पिर थे वाज़। found to be 250 mm meter found to be 250 meter जो survey line की length है वो 250 meter है calculate the TL true length of line if chain was 10 cm too long आप लोग यह जानते ही है कि जब error too long में हो यानि जो हमारी chain too long होती है तब जो measured length होती है वो actual length से कम होती है यानि कि हमारी actual length ज्यादा होगी measured length से तो इसका solution देखते है solution किस परकार से आएगा solution में हमें क्या find करना है देखिए सबसे पहले हम जतना जो कुछ आपको solve करने सबसे simple तरीका यह है या पहले question को अच्छे से पढ़ें और समझें कि उसमें दिया क्या क्या है question देखते है the length of a survey line measured with a 20 meter chain 20 meter यानि कि यह designated length है which is L capital L chain was found to be 250 meter यानि कि अपन ने इसको इतना measure किया है इस chain से इतना measure किया यानि कि यह होगी measured length L L' calculate the true length of the line if chain was 10 cm 2 long यह है error इसको अपन इसमें plus करेंगे तो अपने पास आ जाएगी incorrect length तो अपन को दिया क्या क्या है measured length L' 250 meter incorrect length L' L' अब incorrect length की बात आए incorrect length में अपन क्या करेंगे chain की designated length में error प्लस कर देंगे 20 meter plus 0.10 meter यहां पर आपको ध्यान देने की बहुत आवश्रकता है क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं 20 meter plus 10 cm कर देते हैं और आगे लिख देते हैं 20.10 meter इससे क्या होता है कभी कभी यह लोग cm लिखना भूल जाते हैं तो वह क्या हो जाएगा 30 meter इससे आपकी paper में marks कटने के chances काफी बढ़ जाते हैं आपका पूरा question ही गलत हो सकता है भले ही आपने सही लगाया हो इसलिए अपनी length कितनी हो जाएगी 20.10 meter यह meter में change करेंगे पहले आप इसको cm से ओके designated length है DL क्या होती है capital L वह है अपनी 20 meter now we know that मुझे ना सबसे अच्छी line लगती है we know that हम जानते हैं रख दीजिये formula L is equal to L' multiplied by L' divided by L अब जितने भी आपकी पास्वेल लिए आप सारी पूट कर दीगे लाइंस 250 multiplied by 20.10 divided by 20 250 यह कितना हो जाएगा 250 250 251.25 meter मैं जादा calculation नहीं मैंने सिधा आंसर लिग दिया आप calculate कर सकते हैं इतना ही आएगा 250.25 meter यह आपका answer आया यानि कि जो original length थी actual length थी वो इतनी थी क्योंकि जाओ हमारी chain too long होती है तब actual length measured length यह जादा आनी चाहिए यह आपका ध्यान देना चाहिए यादी यह आपका answer कम आ रहा है तो आपका answer गलत हो सकता है आपको यह चेक करना पड़ेगा कि यह आपकी length इस length से measured length से जादा है क्योंकि यह आपकी actual length है okay यह आपकी obviously जादा आना चाहिए okay guys मैं आपको अगला question सीदा दिखा ही देता हूँ guys यह सागी आप लोग अगला question देख लीजिए मैं आपको पड़कर सुना देता हूँ directly the length of a survey line was measured with a 20 meter chain and was found to be 1200 meters as a check the length was again measured with a 25 meter chain and was found to be 1212 meter on comparing 20 meter chain with the least gauge test gauge it was found to be 1 decimeter too long find the actual length of 25 centimeter chain used simple सी बात है देखते है question क्या कहना चाहरा है question क्या कहरा है the length of a survey line was measured with a 20 meter chain जहां हमने 20 meter chain से solution देखते हैं सीधा width 20 meter chain जहां हमने 20 meter chain से इसको मीजर किया न तब क्या length था इसकी survey line की 1200 meters यानि की l- 1200 यानि 20 meter होते है यानि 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 याद रखें यह क्या है यानि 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 इसको मीजर किया तो मीजर किया तो मीजर लेंथ की 1212 मीजर बट अपने तो यह आ रही है 206 तो यानि इससे क्या मालब चला की 25 मीजर की चेन थी उसमें भी एरर था तो हमें वही एरर फाइंड करना है ओके चलिए देखते हैं कैसे निकालेंगे विट 25 मीटर चेन जो हमने मेजर मेंट लेंट 25 मीटर की चेन से वह क्या थे सबसे पहले तो आपन क्यापिटल L लेख देए यानि कि क्या इनकरे क्या लेंट लेंट ओप देए आप देए बैन को पता नहीं नहीं यह है गयुत सब्सक्राइस क्यूशक सब्सक्राइब लात रहे हपुप gewoon और हमारे पास क्या दिया गया है? measured length measured length of किसकी survey line की measured length 1212 meter और true length survey line की कितनी है? जो अपन पहले ही निकाल चुके हैं 1206 meters simply formula इंपट कर दीजे we know that अब सीदा सीदा अपना formula जो था अपने पास L है L dash है अपने पास बिल्कोल है अपने पास क्या नहीं है? capital L dash अपने पास नहीं है और अपने पास क्या है? L भी है 25 meters यह यहाँ चला जाएगा 25 हो जाएगा L dash अपने कितनी ही आजाएगी? L dash नहीं आजाएगी 24.88 meters जो chain की actual length रहेगी वो रहेगी अपनी 24.88 meter और हम यह भी निकाल सकते हैं 25 meter माइनस 24.88 meter तो error केतना हुगा? 0.12 meter 2 short measured length क्योंकि जादा है actual length से तो error अपना आएगा 2 short जो अपने 25 meter की chain थी वो 0.12 meter 2 short थी और जो अपने 20 meters की chain थी वो 0.10 meter 2 long थी चलिए फिर इसी सिक्वेंस में हम अपना इस वीडियो का आखरी और थोड़ा हाई standard का सवाल या कुछ नमेरकल देखते हैं चलिए तो दोस्तों अब हम देखने जा रहे हैं अपने वीडियो का आखरी और इस वीडियो का सबसे tough question ओके तो question क्या कहता है A 20 meter chain was found to be 10 centimeter too long after chaining a distance of 500 1500 meter it was found to be 18 centimeter too long at the end of day's work after chaining a total distance of 2900 meter find the true distance if the chain was correct at before commitment of the work तो देखते हैं दोस्तों question क्या कहना चाह रहा है उमारा question यह कह रहा है कि जो चलिए देखते हैं बिलकुल अपन बारी की से चलेंगे आराम आराम से solution मेरी राइटिंग है इतनी पूरी नहीं है तो अच्छी भी है अथनी जादा भी अच्छी नहीं है चलिए देखते हैं question अपना क्या कह रहा है question कह रहा है कि जो हमने length measure की है 1500 meter तक ओके उमने 1500 meter तक जो measure की है न उसमें starting में तो error था 0 यानि की no error 0 meter पर no error 1500 meter तक पहुंचते पहुंचते अपना error हो गया 10 centimeter too long ओके लेकिन हमने जो chaining की पूरे दिन भर के काम में बहुत थी अपनी total 2900 meter ओके जब हम end में पहुंचे तो पता चला कि 18 centimeter chain हमारी और बढ़ चुकी है क्या होगा इसका मतलब क्या हुई यहां से यहां तक हुए अपने 1500 meter यहां से यहां तक 2900 माइनस 1500 1400 meter यानि कि 0 से 1500 तक जो अपना error आया वो आया 10 centimeter का लेकिन कहां आया यह अपन को पता नहीं है क्योंगी question ने साफ साफ कहा है कि starting chain में no error था क्योंकि starting chain बिल्कुल correct थी यानि कि बीच में कहीं पर error आया होगा और यहां पर भी ऐसा ही हुए यहां पर पहले 10 centimeter था लेकिन एंड में आपन को पता चले यह आपन में चैन मीजर की तो वो चुका था 18 centimeter का यानि कि इसका मतलब किया हुए एरर बीच में पर आया है लेकिन हमको पता नहीं है कहां पर आया है तो इसमें हम एक दूसरा concept यूज करते हैं जिसे हम कहते हैं average error ओके तो पहले हम देखेंगे for 1500 meter chain meter length ओके यह हमने फास्ट 1500 मीजर की उसके लिए इसमें जो average error था वह क्या होगा अपना zero plus 10 average दो या तीन जी बीच में पर यहां पर अपनको दो लेना है 1500 तक यह 1500 तक मीजर की बात खुड़िए तो जीरो और 10 divided by two is equals to five centimeter जो अपनी chain थी वह ज्यादा थी है ओके अपना endless endless क्या होता है इसमाल मेजर्ड लेंथ ओविएसली क्या क्या capital L one यह भी L one dash because अपन पहले बात करें 1500 मीटर के इसके बात अपनको 1400 मीटर की भी बात करने हैं लिए क्या देजिनेटेड लेंथ क्या इनकरेक्टिड लेंथ 20 मीटर प्लस 0.05 मीटर अपने यह कैसे हुआ चलिगे अब देखते हैं वीना यह वाली लाइन अपन नहीं लेखेंगे लगे लगे लगेंट एक्वल टू एफ यह इन्टू एल बंडेश इन्टू एलवन डेश पॉ L1 अपन को निकालना है 1520.05 divided by 20 is equal to L equal to 1500 into 1.0025 ओके 11 अपनी कितनी है मीटर जिसको हम 1500 मीटर मान कर चल रहे थी उसकी एक्ट्वल लेंद कितनी है 1503.75 मीटर 3.75 मीटर ज्यादा आए क्योंकि अपने चेन थी 5 सेंटी मीटर टू लॉंग यह तो हुई पहले अब बात करते हैं अगले 1400 मीटर की तो जो हमारे 1400 मीटर नेक्स्ट है उनमें एरर क्या आया था जैसा कि यहां पर जो 1500 मीटर से अपने हुच की थी यहां तक था अपना 10 सेंटी मीटर का एरर बट जब पनने लाश्ट में डेज वर्क का एंड वर्क तो उसमें अपने एटीन सेंटी मीटर का एरर आचुगा था तो जो 1400 मीटर से एरर आया वह 10 से लेकर 18 सेंटी मीटर तक आया लेकिन बीच में आया था यानिकि इसमें भी अपने सेम लगाएंगे एवरेज एरर 10 प्लस 18 डिवाइड बाइड बाइड वाइड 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 फॉर्टीन सेंटी मीटर का एरर यानिके अपनी चेन फॉर्टीन सेंटी मीटर तू लॉंग हो गई तो इसमें आप जो डाइमेंशन लेगे वह तू आजाएंगे यहां तक अपना वन के अपिटाल टू डेजिगनेटेड लेंथ 20 मेटर यानिकी इनकरेक्ट लेंथ 20 मेटर प्लस 0.14 मेटर इस एक्वाल टू 20.14 मेटर तो वी नो देट मैं फॉर्मूला नहीं लेखना हूँ डारेक्ट पुट कर रहा हूँ ल्टू इस एक्वाल स्टू 1400 इंटू 20.14 डिवाइड़ बाइ 20 यह एल्टू क्या हो जाएगी 1400 इंटू 1.007 L2 इसएकोस्ट तो 409.8 मिटर यानिकी जो हमार ही एक्प्षवल लेंथ जो हमने मेजर की है , म्यजर इन जहीं जो हमने मेजर कियो 149.8 म रहा है मेजर यानिकी 9.8 म ज्यादा हूँ जो स्वासर क्यों आटशवल लेंध है जो हमने मूजर किए जो हमने यानि कि 1503.75 प्लस 1409.8 मीटर इस प्लस तो 2913.55 मीटर यानि कि जो हमने मीजर की थी इनकरेट लेंथ जो हमने मीजर की थी मीजर लेंथ वो थी अपनी 2900 मीटर लेकिन जो हमारी एक्चुल में जो लेंथ हारी है वो आरे है 2900 13.55 मीटर यानि कि 13.55 मीटर जादा आ रही है तो दोस्तों यह थे कुछ सवाल चेंज सर्वेइंग को लेकर और एरर्स हम कैसे दूर कर सकते हैं तो इसके बाद जो वीडियो आने वाली है वो कमपस सर्वेइंग पर आने वाली है जो कि अपना सेकेंड चेप्टर और अगला दिखता दिया आप रमाइड करके देख सकते हैं या फिर मुझे कमेंट करके नीचे बता सकते हैं मैं कोसिस करूँगा कि आपकी कोई भी जो प्राबलम है उसको दूर करने ही कोसिस करूँग और आलसो प्लीज लाइक, शेर और सब्स्राइब में चैनल और सपोर्ट अस एं